नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। महाराष्ट्र में प्याज किसानों की समस्याएं बढ़ती जा रही हैं क्योंकि उन्हें अपनी उपज को लागत से बहुत कम कीमत पर बाजार में बेचना पड़ रहा है। महाराष्ट्र में चूंकि इस समय विधानसभा का बजट सत्र भी चल रहा है, इसलिए इस मुद्दे को लेकर राजनीति भी तेज हो गई है। विधानसभा परिसर में विपक्षी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के विधायक प्याज लेकर आए और प्याज की माला भी पहन कर आए ताकि सरकार का ध्यान प्याज किसानों की समस्याओं की ओर आकर्षित हो सके।
हम हम प्याज के बारे में यहाँ पर आंदोलन कर रहे हैं। प्याज और किसानों के हाथ बुर, हाल बुरी तरह से हम महाराष्ट्र के अंदर, पूरे देश के अंदर देख रहे हैं। सरकार ने इमीडिएटली एक एक्शन लेने को होना और कांदे की खरीदी खुद सरकार ने वाजबी भाव में यहाँ पर खरीदी शुरू करने को होना।
किसान को लेकर लापरवाही करें
किसान इसी, इसी मुद्दे के ऊपर ला गए कि पिछले अधिवेशन से हम आवाज उठा रहे हैं, किसान के बारे में कुछ भी सोच नहीं रही है। आज किसानों के बारे में जो तरीके से बुरे हाल किसानों के चल रहे हैं, इनकी तरफ कुछ भी सरकार का ध्यान नहीं है।
हम आपको बता दें कि अभी एक दिन पहले ही राज्य के लासलगांव कृषि उत्पाद बाजार समिति में प्याज की कीमतों में लगातार आ रही गिरावट से नाराज किसानों ने प्याज की नीलामी रोक दी थी। हालांकि नासिक के प्रभारी मंत्री दादा भूसे के आश्वासन के बाद किसानों ने आंदोलन वापस ले लिया था। नासिक के प्रभारी मंत्री भूसे ने आंदोलन कर रहे किसानों को आश्वासन दिया है कि मुंबई स्थित मंत्रालय में अगले आठ दिनों में मुख्यमंत्री eknath shinde और उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis के साथ बैठक की जाएगी। दरअसल एशिया की सबसे बड़ी प्याज मंडी लासलगांव में प्याज की प्रति किलो कीमत घटकर दो से चार रुपए प्रति किलो रह गई है। अपनी लागत की भी वसूली नहीं हो पाने से नाराज किसानों ने मंडी में प्याज की नीलामी ही रोक दी थी। प्याज उत्पादकों के एक प्रतिनिधि ने कहा कि सरकार को तुरंत पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल प्याज का अनुदान घोषित करना चाहिए और उनकी उपज को पंद्रह रुपये से बीस रुपये प्रति किलोग्राम पर खरीदना चाहिए।
जो मंडी में मैं मेरा प्याज पाँच एकड़ प्याज लगा है मैंने, जो प्याज लेकर मैं मंडी में आया तो मंडी में जा रहा तीन सौ चार सौ रुपए प्याज बेच, बेच रहा है। अब मेरा साढ़े तीन लाख रुपए खर्चा हो गया है और पूरा प्याज का मेरा एक लाख रुपए भी नहीं बन पाएगा। भी जब इधर आया तो ऐसा लगता है क्या करने का क्या नहीं करने का प्याज को। मोदी सरकार ने उसको ध्यान देना चाहिए किसान पर। मोदी सरकार किसान पर ध्यान ही नहीं देते। जब कि-, किसान घर इधर कांदा बेच के जाता है घर में तो वो बच्चों को दस रुपए की मिठाई लेने का भी मन नहीं करता किसान का। अभी क्या करेगा किसान? उसको जब मोदी सरकार ने किसान के पास ध्यान नहीं दिया तो उसको आत्महत्या देने का परवानगी देना चाहिए। अभी नहीं देना चाहिए, परवानगी नहीं दिया तो कम से कम किसा-, किसान को एक क्विंटल प्याज के पीछे एक हजार रुपए अनुदान देना चाहिए।
हम आपको यह भी बता दें कि महाराष्ट्र के सोलापुर के एक किसान को उस समय जबरदस्त झटका लगा था जब उसे पता चला कि जिले के एक व्यापारी को उसके द्वारा बेची गई 512 किलोग्राम प्याज से केवल ढाई रुपए मिले।
पिछले सप्ताह की इस खबर के मुताबिक सोलापुर की बरशी तहसील निवासी किसान राजेंद्र चौहान ने कहा कि उनकी प्याज को सोलापुर बाजार परिसर में एक रुपये प्रति किलोग्राम की कीमत मिली और सभी कटौतियों के बाद उन्हें ढाई रुपए की राशि प्राप्त हुई। किसान राजेंद्र चौहान ने कहा, मैंने सोलापुर के एक प्याज व्यापारी को बिक्री के लिए पांच कुंतल से अधिक वजन के प्याज के दस बोरे भेजे थे। हालांकि माल चढ़ाने, उतारने, परिवहन, मजदूरी और अन्य शुल्क काटने के बाद मुझे सिर्फ उससे ढाई रुपए मिले।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।